नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सिलसिला बाजारों का में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और सिलसिला बाजारों का मैं आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं। यहाँ पर कम्युनिटी बाजार का अपडेट लेकर जानेंगे कि आज शुक्रवार के दिन हफ्ते के आखिरी कारोबार दिन कम्युनिटी बाजार कैसे ट्रेड करता नजर आ रहा है, किस कम्युनिटी के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है और उस पर रूपा मेहता की क्या राय रहेगी, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। रूपा जी, बात करें यहाँ से अगर कॉटन की, तो कॉटन में देख रहे हैं कि कॉटन की कीमतों में लगातार ये जो आवकों का जोर है और ये जो एक नरमी वाला दौर है वो देखने को मिल रहा है। हालांकि जो प्राइसेस हैं पहले के मुकाबले काफ़ी ठीक है, अभी भी ज़्यादा गिरावट नहीं है, लेकिन जो लेवल्स लगते नजर आए थे 38,000 के ऊपर के भी उनसे थोड़े कम है। अब 36,000 35,000 इस रेंज में देख रहे हैं। आपको क्या लगता है, क्या कॉटन में ये जो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स क्रिएट हुई हैं उसका असर कॉटन की कीमतों पर भी देखने को मिलेगा?
देखिए, अभी तो फिलहाल बाजारों में कॉटन का अपना फंडामेंटल भी काफी सपोर्टिव है, लेकिन प्राइसेस देखिए इस टाइम के हाई पर पहुंच चुके हैं और वो जो प्राइसेस एक्सपेक्टेड थे वो देखने को भी मिले हैं।
जी।
अब यहाँ पर बहुत ज्यादा तेजी एक्सपेक्टेड नहीं है, मार्केट यहाँ पर सस्टेन कर सकता है, हो सकता है कि ज्यादा गिरावट ना आए, लेकिन फिलहाल बहुत तेजी बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है। मुझे लगता है कि अभी बाजार जो है, वायदा की अगर हम बात करें तो नीचे में डाउन साइड 36,000 तो ऊपर में 38,000, इसी रेंज में फिलहाल बाजार घूमते दिखाई दे सकते हैं।
जी
और अब यहाँ पर नीचे आने के चांसेस मुझे ज्यादा लगते हैं, बल्कि ऊपर सस्टेनेबिलिटी कम दिखाई देती है। तो नीचे में आप मान के चलिए कि 36,000 के आसपास बाजार सस्टेन होते दिखाई दे सकते हैं।
जी। रूपा जी, बात करें यहाँ से अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल भी देख रहे हैं कि आज भी एक सीमित दायरे में ही देखने को मिल रहा है। रूपा जी, अब पहले ऐसी अटकलें लगाई जा रही थी कि जो बिनौला खल है वो 3500 के ऊपर के भी स्तर दिखा सकता है, 3500 से 4000 के बीच में कारोबार करता नजर आ सकता है, लेकिन अब जिस हिसाब से बिनौला खल ने एक रेंज पकड़ ली है तो अब ऐसे जो कारोबारी हैं, जो व्यापारी हैं, उनके अंदर एक असमंजस का माहौल है कि क्या बिनौला खल वाकई तेजी दिखा पाएगा। आपकी क्या राय है?
देखिए, बिनौला खल भी रेंज बाउंड हो चुका है। यहाँ से अगर देखा जाए तो 3100 के नीचे जो है वो सस्टेनेबिलिटी अगर आ जाती है तो फिर गिरावट बढ़ सकती है, और अगर 3200 के ऊपर सस्टेन करता है तो तेजी बन सकती है। तो फिलहाल के लिए रेंज बाउंड है, एक सीमित दायरे में है। हल्की फुल्की बाइंग जो है आज इनिशिएट होती हुई दिखाई दे सकती है। 3160 इंट्राडे में जा सकता है, लेकिन अभी फिलहाल लंबी तेजी के लिए मुझे लगता है कि बाजार अभी सुस्त रहेगा, क्योंकि अभी जो रेंज बनती हुई दिखाई दे रही है वो फिलहाल 3000 से लेकर 3200 के बीच में एक बार रेंज बनती हुई दिखाई दे रही है। इसके ऊपर अगर कोई भी लेवल्स अचीव होते हैं तब बाजारों में एक लंबी तेजी की तरफ मार्केट जा सकता है, लेकिन फिलहाल के लिए 3000 से 3200 की रेंज बनती हुई दिखाई दे रही है।
जी।
रूपा जी, बात करें यहाँ से अगर ग्वार गम और ग्वार सीड की, तो हमने देखा है कि crude के प्राइसेस तेज होने के बावजूद ग्वार गम और ग्वार सीड के जो प्राइसेस हैं कल को 6-6% के निचले सर्किट दिखाते नजर आए थे। आज भी देख रहे हैं ग्वार गम का मार्च वायदा 10,600 के ऊपर है और ग्वार सीड का मार्च वायदा 5800 पर। रूपा जी, देख रहे हैं कि ग्वार के जो प्राइसेस हैं पहले से काफी ज्यादा गिर चुके हैं, जबकि कच्चा तेल तेजी की ओर है। ऐसे में आपको क्या लगता है जो गिरावट आई है क्यों आई है ग्वार कॉम्प्लेक्स के अंदर और आगे अब क्या रुझान रहेगा?
देखिए, ग्वार के अंदर गिरावट जो है वो अभी इन लेवल्स के ऊपर डिमांड जो है, देखिए जो भी इन्वेस्टर्स थे अब उनका सारा ध्यान जो है वो नॉन agri कमोडिटीज की तरफ जाता हुआ हमने देखा और जिस तरीके से शेयर markets में गिरावट देखने को मिली और इसका असर सीधा सोने की कीमतों के ऊपर आता हुआ दिखा, तो एक कह सकते हैं कि डर के माहौल के चलते बाजारों में करेक्शन देखने को मिली। कल सभी agri कमोडिटीज में हमें डाउनसाइड देखने को मिला था, चाहे वो ग्वार हो, मसाले हो, सब लुढ़कते हुए दिखाई दिए थे। लेकिन आज अगेन एक बार फिर से खरीदारी निचले स्तरों पर लौटी है, लेकिन बाजार सस्टेन है, बहुत ज्यादा गिरावट की एक्सपेक्टेशन नहीं है और मुझे लगता है कि ग्वार यहाँ पर कंसोलिडेट हो सकता है 10,000 के ऊपर और अगेन अगर 10,000 के ऊपर बना रहता है तो आपको 12,000 तक फिर से सस्टेन होता हुआ दिखाई देगा। और सीड जो है, सीड में जरूर गिरावट ज्यादा आई है, 6,000 के नीचे लुढ़क चुका है, इनफैक्ट 5800 के भी नीचे गया है। तो सीड जो है वो तेजी में 6,000 तक की तेजी, 6,000 से 6200 तक ही सस्टेन होता हुआ दिखाई दे सकता है। यानी कि डिमांड अगर निकलती है तो प्राइसेस के अंदर फिर से जो है यहाँ से बूस्टअप देखने को मिल सकता है और अभी फिलहाल इन स्तरों पर मांग कम है, जिसकी वजह से कीमतें लुढ़कती दिखाई दी हैं।
जी रूपा जी, बात करें यहाँ से अगर अब मसालों की, तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिया अप्रैल वायदा 10,700 पर है, पहले के मुकाबले लुढ़क चुका है काफी। जीरे की बात करें तो जीरे का मार्च वायदा 21,000 के ऊपर है। जीरे में कुछ देख रहे हैं कि हल्की सी बढ़त मिली है करेक्शन के बाद। और टर्मेरिक देख रहे हैं कि और ज्यादा गिरावट के साथ कारोबार करती नजर आ रही है 9400 के लेवल पर। रूपा जी, देख रहे हैं कि मसालों का वायदा बाजार कुछ फिसलता नजर आया है, आपको क्या लगता है क्या ये जो जियोपॉलिटिकल टेंशंस क्रिएट हुई है उसकी वजह से एक्सपोर्ट डिमांड कहीं इंपैक्ट ना हो जाए, क्या उसकी वजह से है या फिर ये महज एक प्रॉफिट बुकिंग है?
देखिए बिल्कुल, अब डिमांड का जो है कंसर्न यहाँ पर आता हुआ दिखाई दिया है, जिसकी वजह से सभी agri कमोडिटीज की कीमतें जो है ऊपरी स्तरों से लुढ़की हैं।
जी।
लेकिन आप देखिए आगे चलकर सपोर्ट आएगा और कीमतें अगेन तेजी की तरफ जाती हुई दिखाई देंगी, क्योंकि इनमें कोई बहुत ज्यादा गिरावट एक्सपेक्टेड नहीं है। अभी जो करेक्शन आ रही है मुझे लगता है कि बल्कि ये जो लोग बाइंग करने से चूक गए थे ये उनके लिए एक अच्छा मौका हो सकता है मसालों के अंदर बाइंग करने के लिए, क्योंकि आगे फेस्टिवल सीजन शुरू हो जाएगा तो आगे चलकर डिमांड जो है पिकअप होती हुई दिखाई देगी आपको।
जी।
और अब जिस तरीके से सारी चीजें खुल चुकी हैं, रूटीन वर्क अगेन वैसे चालू हो चुका है, economy उसी तरीके से चल रही है, तो मुझे लगता है कि अगेन जो है जहां पर हम देख रहे थे कि कीमतें जो है नीचे लुढ़क रही थी या फिर नीचे सस्टेन हो रही थी, तेजी नहीं पकड़ पा रही थी, अब एक्सपोर्ट डिमांड्स भी पिकअप होंगे और डोमेस्टिक मार्केट के अंदर भी डिमांड जो है वो निकलती हुई दिखाई देगी। तो प्रोडक्शन वैसे ही हम देख रहे हैं कि मसालों के अंदर हमें कम देखने को मिल रहा है। सभी मसाले तेजी पकड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये तेजी सस्टेन रह सकती है।
जी
और मुझे लगता है कि जीरा 22,500 से 23,000 जा सकता है और हल्दी भी 9,800 9,500 से लेकर 10,000 की 10,500 की रेंज में ट्रेड करती हुई दिखाई दे सकती है। और वहीं अगर धनिया की बात करें तो धनिया का भी फंडामेंटल काफी सपोर्टिव है, बहुत ज्यादा कोई घबराने वाली जरूरत नहीं। यहाँ से मुझे लगता है कि सस्टेन होगा मार्केट करेक्शन के बाद और अभी 12,000 तक धनिया भी सस्टेन होता हुआ दिखाई दे सकता है।
जी
तो मुझे लगता है कि अगले 10 से 15 दिनों में मसालों में एक अच्छा अपसाइड मोमेंटम बन सकता है।
जी। रूपा जी, बात करें यहाँ से अगर आप कैस्टर सीड की, तो कैस्टर सीड देख रहे हैं कि अब धीरे धीरे 6900 के लेवल्स की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है। एक बार फिर से कैस्टर में देख रहे हैं कि लोअर लेवल से बाइंग इनिशिएट होती नजर आ रही है। ऐसे में अब आपको क्या लगता है, क्या कैस्टर फिर से तेजी दिखाने के लिए तैयार है?
देखिए, कैस्टर वही 7,000 तक एक बार ऊपर जा सकता है। जब तक 7,000 के ऊपर सस्टेन नहीं होता तब तक लंबी तेजी नहीं है। अभी फिलहाल इसमें जो रेंज बनती दिखाई दे रही है वो 6,800 से 7,000 के बीच की देखने को मिल सकती है।
जी रूपा जी, बात करें यहाँ से अगर सोयाबीन की, तो सोयाबीन में हमने NCDEX पर तो 7200 तक के लेवल्स हिट होते हुए देख चुके हैं, लेकिन कल को जब युद्ध की जो परिस्थितियां ज्यादा गहरा गई थी तब हमने देखा था कि जो यूएस सोयाबीन फ्यूचर्स है वो $1756 तक जाता नजर आया था, और आज भी देख रहे हैं कि वही यूएस सोयाबीन फ्यूचर 1664 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। ऐसे में आपको क्या लगता है, विदेशों में जो सोयाबीन में तेजी देखने को मिल रही है और जो चीन है वो भी अमेरिकी सोयाबीन की खरीदारी कर रहा है, भारतीय व्यापारियों ने भी अमेरिका से लगभग 1 लाख टन सोया तेल के सौदे कर रखे हैं और ब्राजील और अर्जेंटीना में पहले से ही फसल उत्पादन कम बताया जा रहा है। इसी बीच आपको क्या लगता है, क्या सोयाबीन भी अब बाकी कमोडिटीज की तरह ही तेज रहने वाली है?
देखिए, बिल्कुल सोयाबीन में तेजी बन सकती है क्योंकि फंडामेंटल, जैसे कि आपने बताया कि फंडामेंटल काफी सपोर्टिव है इस कमोडिटी को लेकर और आगे चलकर अपसाइड मोमेंटम बना रह सकता है।
जी
और सोयाबीन हो सकता है करंट लेवल से भी आपको 15 से 20% का और उछाल देखने को मिले जिस तरीके की स्थितियां हैं। तो फिलहाल डिप पर बाइंग की सजेशन रहेगी, लेकिन करंट लेवल के ऊपर बाइंग रिस्की हो सकता है, करेक्शन आ सकता है, लेकिन ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव है तो जो भी करेक्शन आए उसमें बाय करके चला जा सकता है।
जी रूपा जी, बात करें यहाँ से अगर एडिबल oil की, तो एडिबल oil में देख रहे हैं कि यूएस रिफाइंड oil, soya oil काफी शानदार तेजी की ओर है, और भारत में भी देख रहे हैं कि जब से सेबी ने सोया तेल पर बैन लगाया है NCDEX पर, उसके बाद से कीमतें गिरी नहीं है बल्कि चढ़ी ही है। 1300-1400 पर इस समय भी रिफाइंड सोया तेल देखने को मिल रहा है। और हाल ही में पाम oil की जो कीमतें हैं उन्होंने भी कल के कारोबारी सत्र में नया हाई लगाया था 6090 रिंगिट प्रति टन का। ऐसे में आपको क्या लगता है, अब crude पाम और सोया तेल का भविष्य किस ओर जाता है?
देखिए, जहां तक crude पाम तेल की बात है और रिफाइंड सोया oil की बात है, इनमें भी अभी देखिए जो बाजारों में सिनेरियो बनता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि डिमांड इन लेवल्स के ऊपर पिकअप होती दिखाई दे रही है और कीमतों में कहीं भी कोई गिरावट आती हुई फिलहाल दिखाई नहीं दी है।
जी
तो मुझे लगता है कि यहाँ पर बाजार जो है ऊपरी स्तरों पर ही बने रह सकते हैं। डिमांड और ज्यादा अगर पिकअप होती है यहाँ से तो कीमतों में उछाल दर्ज किया जा सकता है, क्योंकि खाद्य तेलों की कीमतें यहाँ से गिरने की तो उम्मीद बहुत कम है। और अभी जो बाजार है रूस और यूक्रेन के बीच जो ये स्थितियां बन रही है, इसकी वजह से भी कीमतों को कहीं ना कहीं पाम की कीमतों को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दिया है और जिसके चलते ना केवल पाम बल्कि सनफ्लावर की कीमतों में भी जो है वो हमें अपसाइड मोमेंटम आता हुआ दिखाई दिया है, क्योंकि भारत सबसे अधिक सनफ्लावर खाद्य तेल का आयात यूक्रेन से करता है और अगर सनफ्लावर oil का आयात प्रभावित होता है तो पाम के कीमतों में तेजी आना तय है।
जी। जी जी।
तो कहीं ना कहीं आगे चलकर कीमतों को सपोर्ट मिलता हुआ पाम की कीमतों को देखने को मिल सकता है। अगर ये विवाद बढ़ते हैं तो आगे चलकर खाद्य तेलों को भी इसका जो है वो खाद्य तेलों पर इसका पॉजिटिव असर आता हुआ दिखाई दे सकता है और कीमतें तेजी की तरफ जाती हुई दिखाई दे सकती हैं।
जी। रूपा जी, बात करें यहाँ से अगर शुगर की, चीनी की, तो चीनी को लेकर काफी ज्यादा सवाल आ रहे हैं हमारे पास। ये जानना चाह रहे हैं कि क्या शुगर में आगे तेजी देखने को मिल पाएगी? रूपा जी, देख रहे हैं जो निर्यात है पहले के मुकाबले तो लगभग 3 गुना बढ़ चुका है, उत्पादन भी अच्छा खासा ही है, तो ऐसे में आपको क्या लग रहा है कि शुगर प्राइसेस थोड़े अप जाने के कोई चांसेस हैं?
देखिए, शुगर में थोड़ा बहुत बढ़ सकता है मार्केट, क्योंकि अभी जिस तरीके से फेस्टिवल सीजन है तो एक डोमेस्टिक डिमांड के पिकअप होने के चलते एक तेजी बन सकती है, लेकिन प्रोडक्शन भी अच्छा खासा है तो कोई बहुत ज्यादा कीमतों के अंदर अपसाइड एक्सपेक्टेड नहीं है। लेकिन हाँ, बाजार ऊपरी स्तरों पर बने रह सकते हैं, गिरावट नहीं है। जो अभी चीनी हम रिटेल में देख रहे हैं कि 40 से 42 रुपए के आसपास है, वो आगे चलकर आपको 45 रुपए के आसपास सस्टेन होते हुए दिखाई दे सकती है।
जी जी। रूपा जी, मसालों को लेकर काफी सारे दर्शकों के सवाल आ रहे हैं। ये जानना चाह रहे हैं कि ये जो निचले स्तर देखने को मिले हैं मसालों में, क्या ये अच्छे लेवल्स हैं मसालों में खरीदारी करने से? जो व्यापारी और कारोबारी पहले चूक गए थे, क्या वो इन लेवल्स पर अब मसालों में खरीदारी में रह सकते हैं?
देखिए, की जा सकती है खरीदारी, क्योंकि आगे तेजी का ही रुझान है। जीरे का मुझे लगता है कि एक अच्छा अपसाइड बन सकता है और 22.5 के आसपास जीरा सस्टेन कर सकता है, तो जो भी करेक्शन आए उसमें बाइंग किया जा सकता है। हल्दी अच्छी लग रही है मुझे, यहाँ से हल्दी में भी बाय करके चला जा सकता है।
जी। रूपा जी, बहुत सारे दर्शक हैं जिनका सवाल लगातार सोयाबीन को लेकर आ रहा है। ये जानना चाह रहे हैं कि जिस हिसाब से जियोपॉलिटिकल टेंशन है और जो फंडामेंटल्स बनते नजर आ रहे हैं सोयाबीन के, तो क्या सोयाबीन ऐसे में आगे भविष्य में 9000 तक के भी लेवल्स दिखा सकती है?
देखिए, 9000 का स्तर अभी थोड़ा कहना मुश्किल होगा, लेकिन हाँ, बाजार जो है 7500 से 7800 के आसपास सस्टेन होता हुआ दिखाई दे सकता है।
जी।
रूपा जी, आज के टॉपिक्स के देना चाहेंगे आप agri कम्युनिटीज के अंदर जिनमें अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है?
देखिए, अगर आज agri कमोडिटीज की बात करें तो agri कमोडिटीज में मुझे लगता है कि मसालों के अंदर ही खरीदारी में रहना चाहिए। मसालों में एक अच्छी तेजी बनती हुई दिखाई दे सकती है।
जी रूपा जी, आखिरी सवाल रहेगा मेरा आपसे, आने वाला कारोबारी सप्ताह कैसा रह सकता है? जो जियोपॉलिटिकल टेंशन चल रही है उसके मद्देनजर किस कम्युनिटी में कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है आने वाले कारोबारी सप्ताह में?
देखिए, आने वाले कारोबारी सप्ताह की बात करें तो मुझे लगता है कि खाद्य तेलों में इजाफा दर्ज किया जा सकता है और अगर ये स्थितियां गहराती हैं तो पाम के अंदर एक अच्छी तेजी बनती हुई दिखाई दे सकती है और उसके साथ रिफाइंड oil में भी एक तेजी का रुझान बनता हुआ दिखाई दे सकता है और एज यूजुअल मसालों में तेजी बनी रह सकती है।
जी बहुत बहुत शुक्रिया रूपा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी साझा करने के लिए। तो ये था एक छोटा सा कमोडिटी बाजार का अपडेट कि आज हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन कमोडिटी बाजार कैसे खुलता नजर आ रहा है, किस कमोडिटी के अंदर कितनी मंदी तेजी है और उस पर रूपा मेहता की क्या राय थी। फिलहाल सिलसिला बाजारों का मैं अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार ही बना रहेगा Market Times TV पर।
सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।